नमस्कार दोस्तों, आज का जो वीडियो है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत इसका चौदहवीं किस्त आने वाली है और इसका जो है लाखों लोगों का अभी तक ई KYC नहीं हुआ है। इसी के लिए यह एक एप्लीकेशन जो है पीएम किसान का लॉन्च किया गया है। इससे आप कैसे वीडियो ekyc करेंगे, जो कि आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं, ekyc करने का पूरा प्रोसेस आपको हम स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, तब आपको सारी चीज़ डिटेल समझ में आ जाएगी कि आप किस प्रकार से एक आईडी से आप 10 लोगों का, जिसका कि आधार से मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा, उसका आप ekyc कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि e K Y C has been successfully completed, इस प्रकार से आप एक मोबाइल से एक नंबर से लॉगिन करके 10 लोगों का जो है ekyc कर सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप इसका हम जानकारी दे देते हैं, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, आपको सारी चीज़ जो है समझ में आ जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सबसे पहले बात कर ले कि पीएम किसान का यह जो मोबाइल ऐप डाउनलोड करेंगे आप प्ले स्टोर से, गूगल प्ले स्टोर पे जाएंगे और पीएम किसान का मोबाइल ऐप डालेंगे तो आपको ये एप्लीकेशन जो है डाउनलोड करके आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में जैसे ही आप खोलिएगा तो आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का आएगा हिंदी और इंग्लिश, तो उसमें आप कोई भी लैंग्वेज हिंदी या इंग्लिश आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जैसे आप खोलेंगे तो आपको न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन आएगा पहला और दूसरा आएगा लॉगिन करने का। तो आपको क्या करना है, न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन अगर जो नया है उसका आप एप्लीकेशन से कर सकते हैं। आपको ekyc के लिए लॉगिन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आप राइट साइड में जैसे देख रहे हैं कि लॉगिन टाइप, तो यहाँ पे आप बेनिफिशरी सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन आईडी या आधार नंबर, तो रजिस्ट्रेशन आईडी आपको मालूम नहीं होगा, आधार नंबर यहाँ देके अपना जो है ओटीपी जनरेट करेंगे तो आपका 4 अंक का जो है यहाँ पे ओटीपी आएगा। वो 4 अंक का ओटीपी यहाँ पे डाल के आपको सबमिट करना है। जैसे ही आप 4 अंक का ओटीपी डाल के लॉगिन करेंगे उसके बाद आपको नेक्स्ट पेज में आ जाएगा कि इंटर एम पिन 6 डिजिट का, तो इसमें आप कोई भी एम पिन 1 2 3 4 5 6 अपने मन से जो है इसमें रख सकते हैं। ऊपर वाले बॉक्स में और नीचे वाले बॉक्स में सेम भर के सबमिट करना है। जैसे ही आप एम पिन भर के सबमिट करेंगे उसके बाद आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं कि your e K Y C is pending for completion, यहाँ पे क्लिक करने का आपको ऑप्शन दे देगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपको एम पिन मांगेगा, तो आप 6 अंक का जो है एम पिन दे देंगे। उसके बाद आपको I agree पे क्लिक करना है, उस पर क्लिक करके आपको फेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इस हिसाब से देख रहे हैं कि इसमें दिया गया है कि फेस आपका जो है बिल्कुल क्लियर रहना चाहिए, कोई वाइट दीवार के सामने जहाँ पे आपका प्रॉपर लाइट हो वहाँ पे आपका रहना चाहिए। उसके बाद आपको ऑटोमेटिक जो है फेस डिटेक्ट कर लेगा। जैसे ही आपका फेस डिटेक्ट करता है उसके बाद आपका KYC सबमिटेड सक्सेसफुली ये मैसेज आपको आ जाता है।
उसके बाद में यहाँ से आप e K Y C of another beneficiary करके दूसरे आदमी का, जिसका कि ई के वाई सी नहीं हुआ है और आधार में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, उसका आप ई के वाई सी कर सकते हैं या यहाँ पे बेनिफिशरी स्टेटस भी आप चेक कर सकते हैं। अदर पे क्लिक करके e K Y C for another person पे क्लिक करके आप वहाँ उनका आधार नंबर देंगे और सबमिट करेंगे तो उनका सीधे जो है आपका ई के वाई सी वाला I agree वाला खुलेगा। फिर उसके बाद स्कैन फेस करेंगे, फिर उसके बाद उसका फेस का स्कैनिंग करेंगे और उनका भी जो है आपका e K Y C submitted successfully हो जाएगा। इस तरह से आप एक बार लॉगिन करके एक आदमी का जो है आप लॉगिन करके 10 आदमी का आप ई के वाई सी अपने मोबाइल से कर सकते हैं। या यहाँ पे नीचे में बेनिफिशरी स्टेटस है, ये करके आप अपना स्टेटस देख सकते हैं कि आपका कितना किस्त कितना कितना तारीख को गया है। उसके बाद आप जैसे हम बता दे रहे हैं कि जैसे आप ऐप में लॉगिन करेंगे उसके बाद पिन जनरेट करेंगे, फिर I agree पे क्लिक करके फेस डिटेक्ट करेंगे। आपको क्या करना है, आँख को जो है ब्लिंक करते रहना है जब तक कि आपका फेस यहाँ पे सक्सेसफुली कैप्चर नहीं हो जाता है। तो आँख आप ब्लिंक करते रहेंगे, आपका लाइट जो है एकदम प्रॉपर लाइट में होना चाहिए। यहाँ पे जैसे लिखा हुआ face towards the light, move closer to the camera, move to a different background और क्लीन कैमरा लेंस। आपका लेंस का कैमरा का जो लेंस है वो आपका क्लीन रहना चाहिए। तो इस हिसाब से आई आप ब्लिंक करते रहेंगे, यह ऑटोमेटिक जो है आपका कैप्चर हो जाएगा। उसके बाद में हम देख लेते हैं कि यह मैसेज जो है सक्सेसफुली का, देखिए यह मैसेज आ गया है कि e K Y C has been successfully completed, the e K Y C status will be updated on P M Kisan portal after 24 hour. इस हिसाब से जो है आप अपना ई के वाई सी कर सकते हैं और अपने पड़ोसी का भी ई के वाई सी कर सकते हैं। धन्यवाद। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं और ई के वाई सी।